वेलकम तु दे यूट्यूब चैनल अफ्टोर्मेंट अगर कोई हेल्ट इंशॉरंस पॉलिसी होल्डर को कोविट नाइटीन के लिए कैशलेस ट्रीटमेंट ना मिले तो उसे हेल्ट के साथ साथ पैसो की भी चिंता सताएगी ऐसे सिचुईशन में IRDI ने क्या स्टेप्स उठाए हैं और एक पॉलिसी होल्डर क्या कर सकता है आएए देखते हैं पहले समझते हैं कि ये कैशलेस क्लेम क्या है कैशलेस क्लेम सर्विस इंशॉरंस कंपनी की तरफ से ओफर की गई एक ऐसी सर्विस है जिसे आप बिना पैसे दिये इंशॉरर के नेटवर्क होस्पिटल में इलाज करवा सकते हैं पर ये पैंडमिक सिचुईशन के दौरान बहुत सारे होस्पिटल्स पॉलिसी होल्डर का कैशलेस क्लेम डिनाय कर रहे हैं और कुछ हॉस्पिटल्स कैश डिपॉजिट की भी मांग कर रहे हैं पेशेंट्स की बड़ती मुश्किलों और हॉस्पिटल्स के ऐसे रवये को दिखते हुए आयाडिया ने इंशॉररंस कम्पनीज को ऐसे हॉस्पिटल्स के खिलाब कारवाई करने को कहा है जो कोविट-19 की पेशेंट्स को कैशलेस क्लेम सर्विस डिनाए कर रहे हैं इतना ही नहीं इंशॉरंस कम्पनीज को ऐसे हॉस्पिटल्स जो की पेशेंट्स को कैशलेस क्लेम डिनाए कर रहे हैं उसकी सूचना उनकी स्टेट या एरिया के गवर्मेंट को देनी होगी और इन हॉस्पिटल्स के खिलाफ जो एक्शन लिया जाएगा वो IRDAI के वेबसाइट पे भी पबलिश होगा पॉलिसी होल्डर भी अपने कंपलेंट्स नीचे दिये गए लिंक पर जाकर रजिस्टर कर सकते हैं नेटवर्फ होस्पिटल्स को ये पैंडमिक डिजीज के इलाज के लिए पॉलिसी होल्डर को ठीक उसी तरह कैशलेस ट्रीटमेंट देनी होगी जैसे कि वो दूसरी बिमारियों के लिए प्रोवाइड करती है तो अपसे कोई भी पॉलिसी होल्डर बिना किसी चिंता के अपना इलाज अपने नेटवर्फ होस्पिटल में जाके करवा सकते हैं आपके पॉलिसी के नेटवर्फ होस्पिटल जानने के लिए या पॉलिसी रिलेटेट कोई और जानकारी के लिए आप आपके सर्टिफाइड टर्टलमेट इंशॉरंस एडवाइजर को कॉंटेक्ट करें